Hello friends and welcome back to the daily answer writing challenge, जहां पर हम cgpsc mains के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को उठाते हैं और कम से कम याद करके ज्यादा से ज्यादा जितना हम अपनी क्षमता के हिसाब से एक अच्छा आंसर लिखने का प्रयास करते हैं। तो आज का हम उसी इनिशिएटिव को कंटिन्यू करेंगे। 27 मार्च को हम 2018 का एक मेंस का क्वेश्चन ले रहे हैं, जहां हम इस इनिशिएटिव में इंडियन ज्योग्राफी के ही क्वेश्चंस को उठा रहे हैं, तो वही हम कंटिन्यू करते हैं। क्वेश्चन क्या है 2018 मेंस का, पेपर नंबर 5 का, 100 वर्ड्स का ये क्वेश्चन है, यानी कि 8 नंबर का होगा। देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या है और कैसे हम लिख सकते हैं। तो है परतीय अपरदन, रिल अपरदन और अवनालिका अपरदन का अंतर स्पष्ट कीजिए। contour bunding द्वारा हम इन्हें कैसे नियंत्रित कर सकते हैं। तो एक क्वेश्चन है जिसे हम ऑलरेडी क्लास में डिस्कस कर चुके हैं। तो हमने क्लास में जब डिस्कस किया था, मैंने आपको बताया था कि जो erosion के जो टाइप होते हैं, नॉर्मली वाटर erosion के ये टाइप्स हैं। तो वाटर erosion में जब हम बात करते हैं, चार टाइप्स होते हैं, अलग-अलग स्टेजेस होते हैं। सबसे पहला होता है स्प्लैश erosion, उसके बाद ये जो तीन वर्ड्स दिए गए हैं, Sheet Erosion, Rill Erosion और Gully Erosion, ये इसी ऑर्डर पे जो चार टाइप्स हैं वो erosion के मेंशन किए गए हैं, ठीक है। और ये हम लोगों ने देखा था, इसके बीच का डिफरेंस भी पढ़ा था। और जब हम कंजर्वेशन की बात करें तो कंजर्वेशन में हम तीन कैटेगरी में सॉल्यूशन को डिवाइड किए थे। सबसे पहले मैकेनिकल सॉल्यूशन था, जिसे हम इंजीनियरिंग सॉल्यूशंस भी कहते हैं। दूसरे तौर पर हमने बायोलॉजिकल सॉल्यूशन देखा था और तीसरे तौर पर हमने सोशल सॉल्यूशन देखा था, जिसमें हम मानव को ज्यादा अवेयर करते हैं, ठीक है। तो ये तीन कैटेगरी थे। मैकेनिकल कैटेगरी में वन ऑफ द सॉल्यूशन जो हमने देखा था वो था contour bunding. तो अब बिकॉज हमने रिसेंटली पढ़ा है, सो इसलिए मैं इस क्वेश्चन को उठा, उठाया हूं। कैसे हम उस नॉलेज से यहां पर अच्छे से लिख सकते हैं। तो देखो, सबसे पहले क्या है, फिर से हमेशा स्टार्ट हम जो अपना ट्रेडिशनल तरीका है इंट्रोडक्शन से ही लिखेंगे। अब इसमें कीवर्ड्स क्या है, यदि हम आ, कोई भी परतीय अपरदन, Rill Erosion या Gully Erosion, ये तीनों में से कोई भी एक उठाते हैं तो हम हमारे मेन आंसर बॉडी के ही शब्दों को लिख लेंगे। इससे अच्छा हम इससे भी जो बेसिक शब्द है वो क्या है, erosion, यानी कि अपरदन को हम उठाते हैं और उसे हम डिफाइन कर देते हैं। यही होगा हमारा बेसिक और सिंपल सादा इंट्रोडक्शन। तो जैसे कि हम इंट्रोडक्शन में क्या लिख सकते हैं, erosion. तो erosion क्या होता है, सबसे पहले जो पत्थर रहते हैं वो जब टूटते हैं और एक जगह से दूसरे जगह पर ट्रांसपोर्ट होते हैं, इसी फिनोमिना को erosion कहते हैं। So erosion is a geological process in which rocks are transported, bracket में यदि लिखना है तो लिख भी सकते हो, by wind, water, ETC etcetera, ठीक है, which rocks are transported from there, बस ट्रांसपोर्टेड लिख दो, to another place, to there, to another place, ये लिख सकते हो। सिंपल शब्दों में यही हो सकता है। यानी कि अपरदन क्या है? अपरदन एक भूवैज्ञानिक प्रोसेस है जिसमें क्या होता है, जो चट्टानें होती हैं वो एजेंट्स ऑफ erosion, वो अपरदन के एजेंट्स जैसे कि हवा, पानी के द्वारा एक स्थान से दूसरी स्थान पर ले जाकर जमा की जाती है। ये लिख सकते हैं सिंपल। अब इसमें अब आपको क्या करना है, डिफरेंशिएट बिटवीन, तो आप क्या लिख सकते हो, वाटर erosion जो है, वाटर erosion क्या होता है, यानी कि जल के वजह से जो अपरदन होता है, is mainly of three types, यानी कि तीन मुख्य कारण जो प्रकार होते हैं वो जो ऊपर दिए गए हैं। अब हम सीधा सीधा आ जाएंगे जो क्वेश्चन में पूछा गया है मेन बॉडी में, जहां पर हमें अंतर स्पष्ट करना है sheet, rill और gully erosion के बीच में। तो जब भी हम डिफरेंशिएट करते हैं, ध्यान रखना डिफरेंशिएट बोल रहा है, यानी हमें सिमिलैरिटीज नहीं लिखना है, हमें सिर्फ और सिर्फ अंतर करना है। कैसे? Sheet erosion अलग है rill और gully erosion से। तो जब भी कंपैरिजन डिफरेंशिएशन आता है हम हमेशा और हमेशा चार्ट फॉर्म यूज करेंगे, क्योंकि ये हम टू the point answer कर पाते हैं। तो क्या करेंगे, हम सिंपल जितने भी कॉलम चाहिए कर लेंगे। सबसे पहले यहां पर हम लिखेंगे Sheet Erosion, फिर Rill Erosion और gully erosion. ठीक है, सबसे पहला क्या हो सकता है, सिंपल हम इसको परिभाषित कर देंगे। तो सबसे पहले होता है डेफिनेशन, ठीक है, तो हम डिफाइन कर सकते हैं ये क्या-क्या टाइप है। तो Sheet Erosion क्या होता है? Sheet Erosion जब मिट्टी की सबसे ऊपर की जो सतह रहती है वो पूरी तरह निकल जाती है, उसे ही कहा जाता है Sheet Erosion. तो sheet erosion is the uniform removal of top layer soil बोल लो या टॉप लेयर ही बोल लो, इतना भी काफी है। यानी कि क्या है परती अपरदन, क्या है, ऊपर स्थित परत का प्याज के छिलके की तरह निकालने के जो प्रोसेस है उसी को हम कहते हैं Sheet Erosion. दूसरा आता है Rill Erosion. Rill Erosion को डिफाइन कर देते हैं। Rill Erosion में हम क्या करते हैं, जब पानी की वजह से जो पत्थर या चट्टान रहती है उसके चैनल यानी उसके बहाव की वजह से छोटी छोटी जो रिल बन जाती है, छोटे छोटे चैनल बन जाते हैं, उसी को रिल erosion कहते हैं। तो rill erosion is the formation of is the formation of small channels in rocks. यहां पर हम लिख सकते हैं इसके डायमेंशंस फ्यू सेंटीमीटर, मतलब कुछ सेंटीमीटर डेप्थ होगी और कुछ सेंटीमीटर वाइड होगी due to water flow. Simple सी बात है, जब यही होता है इसी को कहते हैं, क्या कहते हैं, रिल erosion. अब यदि हम gully erosion में बात करते हैं तो क्या होता है, जब यही रिल erosion बहुत ज्यादा बड़े हो जाते हैं, जो गड्ढे रहते हैं, ये जो रिल्स रहते हैं बड़े हो जाते हैं, तो उन्हें हम कहते हैं gully erosion. So gully erosion is widening of rills, ठीक है, जो यहां पर रिल्स बने थे जब वो बड़े चौड़े हो जाते हैं इन, ठीक है, to the extent of few metres, यानी कि फ्यू मीटर्स तक ये डीप और चौड़े हो जाते हैं। तो ये जो है पहला डिफरेंस हो गया तीनों के बीच में। दूसरा यदि हम बात करते हैं तीनों के बीच का, फिर हम उठाते हैं तो क्या डिफरेंस और लिख सकते हैं। एक हम लिख सकते हैं कि ये किस कारण से बनता है, कॉज लिख सकते हैं। तो सबसे पहले यदि हम परती अपरदन को लिखें तो ये किस वजह से होता है। यहां पर क्या होता है, जब जो यूनिफॉर्म जो टॉप सॉइल रहती है वो लूज रहती है, जो पेड़ रहते हैं वो काट दिए जाते हैं या बहुत ज्यादा चार, चारवाही होती, ग्रेजिंग की जाती है, उसकी वजह से पूरी की पूरी घास खत्म हो जाती है। तो कॉज क्या हो सकता है, यहां पर आप लिख सकते हो डिफॉरेस्टेशन, पेड़ों के कटाई, ओवरग्रेजिंग, थिन सॉइल कवर, ठीक है, पतला सा सॉइल कवर, ये हो गया कारण। अब यदि हम बात करें रिल erosion की, तो रिल erosion क्या होता है, जब पानी एक बहाव से, एक कटाव से जाने लगता है तो उससे क्या होता है, जो चट्टाने रहती हैं वो कट जाती हैं। तो चैनलाइज्ड फ्लो ऑफ वाटर, ठीक है, इसको आप लिख सकते हो एक्सेसिव स्लोप, यानी कि जब पानी का बहाव एक चैनल में होने लगता है, यदि ढाल जो किसी ढाल है वो बहुत ज्यादा हो जाती है तो क्या होता है, इरोसिव पावर ऑफ पानी बढ़ जाता है, ठीक है। और यही चीज हम बात करते हैं gully erosion की, तो गली की वजह से जो अपरदन होता है वो क्यों होता है, जब when rill erosion remains unchecked for long time. ठीक है, जब rill erosion को हम किसी भी इंटरवेंशन से हम उसे रोकते नहीं हैं तो क्या होता है, रिल धीरे धीरे बड़ी होते जाती है और यही बन जाता है gully erosion. एक एक उदाहरण लिख सकते हैं, तो एग्जाम्पल लिख दो, जैसे कि सिंपल Sheet Erosion क्या होता है, जैसे मान लो यहां से आ रही है, ये पहाड़ है, पहाड़ से जो मिट्टी नीचे आती है, ये हो गया सिंपल सा, ये एग्जाम्पल हो गया रिल इरो, Sheet Erosion का। तो example, soil moving down slope from hill, यानी कि पहाड़ से जो मिट्टी है नीचे बहकर आती है उसे क्या कहा जाता है, Sheet Erosion. यदि हम gully erosion की बात करें तो एक उदाहरण मैंने आपको दिया है भू आकृति पढ़ाते हुए, वो क्या है, चंबल की घाटी, जिसे हम चंबल रेवाइंस कहते हैं। चंबल में बड़ी बड़ी घाटी है, इसे हम चंबल घाटी कहते हैं। और इसी के बीच में यदि आपको रिल का उदाहरण देना है तो इंटरमीडिएट, अब ये कोई स्पेसिफिक एग्जांपल नहीं रहेगा क्योंकि छोटे एग्जांपल पता है, बड़े उदाहरण पता है, तो यहां पर लिख सकते हो इंटरमीडिएट बिटवीन द टू, ठीक है, ऐसा लिख सकते हो क्योंकि कोई स्पेसिफिक एग्जांपल आप इसमें नहीं दे पाओगे। और आपको देखना है तो क्या हम बात कर सकते हैं स्टेजेस ऑफ erosion, यानी कि ये अपरदन का कौन सा स्टेज है। तो जो सबसे पहले हम Sheet Erosion की बात करते हैं, ये अर्ली स्टेज में आता है। सबसे पहले क्या आता है, याद कीजिए स्प्लैश erosion, जब पानी की छींटों की वजह से मिट्टी फेंकाती है उसे हम स्प्लैश erosion कहते हैं। उसके बाद आता है Sheet Erosion, और यहीं पर हम बात करते हैं rill erosion। तो ये क्या है, ये एक इंटरमीडिएट स्टेज है जो कि समय के साथ क्या हो जाता है, गली में बढ़ जाता है। तो this is an advanced stage of erosion. तो हमने क्या लिखा, हमने वेरी टू द पॉइंट एक दो तीन और चार पॉइंट लिख दिया। इस तरीके से जब आप प्रॉपर चार्ट बना के लिखते हो तो एग्जामिनर को समझ में आता है कि आपकी जो नॉलेज है बहुत ज्यादा अच्छी है। नॉर्मली स्टूडेंट्स क्या करेंगे, आ, सबसे पहले परती अपरदन लिखेंगे, उसके बाद फिर रिल लिख देंगे, फिर गली लिख देंगे और डिफ्रेंशिएट नहीं करेंगे। तो ये तरीका बेटर होता है कभी भी आंसर लिखने में, क्योंकि आप टू द पॉइंट हम किस बेसिस में अंतर कर रहे हैं वो भी डिफाइन करें, क्या-क्या अंतर होता है वो भी हम डिफाइन कर रहे हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से लिख सकते हैं। कभी भी डिफरेंशिएशन का क्वेश्चन आए तो हमेशा टेबल बना के ही लिखें। अब अगला पार्ट देखते हैं क्वेश्चन में। अगला क्या है कि how this may be controlled by contour bunding, यानी contour bunding की मदद से इसे कैसे नियंत्रित किया जा सकता है। तो सबसे पहले आपको क्या पता होना चाहिए, contour bunding होती क्या है यह आपको पता होना चाहिए। तो आप इंट्रोडक्शन में लिख, अब फाइनल आप बताओगे तो contour bunding एक लाइन में हमें बताना पड़ेगा कि कैसे contour bunding होती क्या है, फिर हमें नेक्स्ट पार्ट में बताना होगा कैसे contour bunding कंट्रोल करती है इन प्रकार के erosion को। तो contour bunding को एक लाइन में करेंगे, डिफाइन करने की कोशिश करेंगे। Contour bunding is mechanical method. याद कीजिए हमने पढ़ा था, हमने अपनी क्लास में देखा है कि ये mechanical method of soil conservation है। Mechanical method of soil conservation by building embankments perpendicular to the slope. ये सिंपल सी बात है। तो contour bunding को ऐसे इसी को हिंदी में भी कर सकते हैं। contour bunding क्या है? एक mechanical method of soil, basically थो, थोड़ी सी मेरी हिंदी इशू आती है क्योंकि मैं कभी भी मेंस दिया हूं तो मैं हमेशा इंग्लिश में दिया हूं, तो थोड़ा सा आप हिंदी के साथ देख लीजिएगा आंसर राइटिंग के कंटेक्स्ट में। अब द बेस्ट थिंग इज कि हम इसमें एक डायग्राम बना दें। contour bunding का यदि हम डायग्राम बता दें तो हम बहुत क्लियरली बता दिए एग्जामिनर को कि हमें बहुत अच्छे से आता है। तो एक हम हिल स्लोप बनाने की कोशिश करते हैं। ये एक हिल स्लोप है, ठीक है। बेसिकली मैं एक इंजीनियर हूं, तो इंजीनियरिंग में एक फर्स्ट सेम में एक डायग्राम, एक सब्जेक्ट होता है दैट इज इंजीनियरिंग ड्राइंग, तो उसी के <laughs> जरिए मुझे थोड़ा सा थ्री डी आता है। तो ये अब मैं यहां पर क्या दिखा दिया कि ये स्लोप है, ठीक है, ये स्लोप है, ये पहाड़ के नीचे है, ठीक है। और यदि मैं देखूं इसी में क्या करते हैं, जो एम्बैंकमेंट्स बना दिए जाते हैं, ठीक है, इसे ही कहा जाता है एम्बैंकमेंट्स। तो यहां पर क्या किया जाता है, प्लेटफॉर्म्स बना दिया ढाल के परपेंडिकुलर में, और यहां पर ये जो है इस स्ट्रक्चर को कहा जाता है बंड्स। तो देखो ये जो ढाल आ रही है, ढाल के परपेंडिकुलर, ये ढाल है, ढाल से ऐसे करके उसके 90 डिग्री एंगल पर ये करता है। अब इसका काम क्या होता है, जैसे भी पानी नीचे आता है तो ये मिट्टी को नीचे बहा देता। अब क्या हो रहा है, मिट्टी यहां पर जमा हो गई और मिट्टी नीचे नहीं बह रही है, इसी को कहा जाता है contour bunding. ये डायग्राम से हम बना दिए। नीचे कभी भी कोई डायग्राम बना रहे हैं तो फिगर contour bunding इसे लेबल जरूर करिएगा, क्योंकि एग्जामिनर को बताना है कि हम क्या लिखना चाह रहे हैं। यहां पर आपने स्लोप लिख दिया, बंड्स लिख दिया और इतना काफी रहेगा, ठीक है, इतना बेसिक डायग्राम काफी रहेगा। अब यदि हम बात करते हैं कि how this may be controlled by contour bunding, तो सीधा अपन पॉइंट में लिख देंगे contour bunding controls erosion as in the following ways लिख दो।
तो अब यहां पर सबसे पहले सिंपल सा पॉइंट क्या लिखना रहेगा। अब देखो जो ढाल थी वो क्या हो गई, ढाल कम हो गई क्योंकि मैंने छोटे-छोटे प्लेटफॉर्म्स बना दिए। तो रिड्यूसेस द ग्रेडियंट, ढाल को कम कर देता है। इसके बाद सीधा मैं लिख दिया इसकी वजह से, या इसको कॉमा लिख दो या एरो की लगा तरह से लिख दो, which reduces flow of water and erosive capacity of water, which reduces। अब देखो ढाल कम होगी तो इससे जो पानी के कटाव की क्षमता है वो कम होगी, यहीं पर वो लिख रहे हैं हम। दूसरे नंबर पर हम बात करते हैं तो देखो यहां पर जैसे जैसे मिट्टी आएगी और पानी रहेगा वो क्या करेगा, इस ढाल में अब्जॉर्ब होगा। तो ये क्या होगा, इट अब्जॉर्ब्स वाटर। ये क्या करता है, पानी को, सेडिमेंट्स को, मिट्टी को अब्जॉर्ब करता है, देयरबाय प्रिवेंटिंग erosion, ये लिख दिए। तीसरे नंबर पे क्या आता है, रिड्यूसेस ग्रेडियंट। ठीक है, अब देखो ग्रेडियंट कैसे कम करता है, बाय रीडिपोजिशन, ये एक लिख सकते हैं। तो बेसिकली पहला पॉइंट में और तीसरे पॉइंट में थोड़ा सा अंतर है। मैं क्या बोलना चाह रहा हूं कि देखो जो सामान, जो मिट्टी आई वो कहां पर आई, वो यहां पर आई, जमा हुई। अब धीरे धीरे डिपॉजिट होने की वजह से ये ऊपर की तरफ जा रही है, इसी की वजह से जो कटाव जो अब बन रहा था, अब क्या हो रहा, मिट्टी डिपॉजिट होना स्टार्ट हो गई। तो यदि ये क्लियर नहीं हो रहा है तो इसे थोड़ा सा चेंज करके भी लिख सकते हैं, promotes soil deposition along embankments. जो हम एम्बैंकमेंट्स बनाए उसमें क्या हुआ, मिट्टी का जमाव प्रमोट करता है, और इसी वजह से क्या होगा, मॉइस्चर कंटेंट रहेगा, मिट्टी रहेगी, तो यहां पर धीरे-धीरे घास और पेड़ उगते हैं। तो इस पॉइंट को भी लिख सकते हैं, सॉइल या वेजिटेशन कवर इज प्रमोटेड। ठीक है, धीरे-धीरे वेजिटेशन कवर बढ़ता है। तो यहां से हमारा जो चार पॉइंट है हम खत्म कर लिए। बेसिक पॉइंट है, इसमें हमने ज्यादा से ज्यादा अच्छे से लिखने की कोशिश करी है। फिर अब आता है कंक्लूजन के बारे में। तो जब भी आप कंक्लूजन लिखते हैं, हमने हमेशा बात करी है, हम कुछ और बात करेंगे जो आंसर से और ज्यादा हमारी आगे की बुद्धि को दिखाता है, हम आगे सोच रहे हैं। अब देखो यदि हम ये पूरा का पूरा प्रोसेस देखा जाए तो ये क्या है, ये एक इंजीनियरिंग मेथड है। इंजीनियरिंग मेथड में क्या किया गया, यहां पर बंड्स को लगाया गया और इस बंड्स को लगाने के बाद आ, क्या हुआ, धीरे धीरे erosion कम हो रहा है। लेकिन क्या हम कुछ ऐसा कर सकते हैं कि erosion पहले से ही ना हो? तो इसी को हम एक कंक्लूजन बना सकते हैं। तो कंक्लूजन हमारा किस प्रकार हो सकता है कि भले ही contour bunding एक बहुत ही रिलेटिवली चीपर, सस्ता और किफायती किफायती तरीका है, लेकिन यदि हम कुछ सॉफ्ट इंजीनियरिंग अप्रोचेस जैसे कि ओवरग्रेजिंग को हम एक्सेसिव चारा जो ओवरग्रेजिंग करते हैं, चराहा करवाते हैं, वो हम कंट्रोल कर दें, डिफॉरेस्टेशन यानी कि पेड़ों की कटाई रोक दें, एग्रीकल्चर को सही तरीके से प्रैक्टिस करें, तो हमें और कम पैसे में ज्यादा लाभ होगा। कंक्लूजन कैसे लिख सकते हैं? ठीक है, while contour bunding is effective solution, promoting soft engineering solutions like afforestation, controlled grazing and proper agronomy, यानी कि सही तरीके से खेती करना, are much more cost effective, ज्यादा सस्ते and सस्टेनेबल सॉल्यूशंस। ऐसे करके आप लिख सकते हो। ठीक है, तो अब अब कई बार मैं ये लिखा रहा हूं तो लोग बोल रहे हैं सर कई बार आप वर्ड लिमिट एक्सीड कर सकते हो। भैया मेरा काम है कि मैं आपको एक अच्छा आंसर लिख के दूं। जब आप एग्जाम में लिखोगे तो आपके पास समय कम रहेगा, तो आप कुछ चीजों को उड़ा सकते हो यहां से। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहां पर आप एक चीज बस लिख दो, डिफॉरेस्टेशन लिख दो या एफॉरेस्टेशन या प्रॉपर एग्रोनॉमी लिख दो, दो लिखे अपने आप चार शब्द यहां से कम हो गए। ऐसा सब सेंटेंस में ऊपर लिखे, इस पॉइंट में आप गए, जैसे कि उदाहरण के लिए जो हमने चार डिफरेंस लिए उसमें आपने तीन ही डिफरेंस ले लिए, तो आप वर्ड लिमिट के अंदर आ जाओगे। मैं हमेशा एक या दो पॉइंट आपको एक्स्ट्रा बताता हूं। रीजन क्या है, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना रहे, कभी आप एक आध पॉइंट भूल गए तो भी आप लिख सकते हो। मैं एग्जाम के दायरे से थोड़ा सा ऊपर उठ के आपको बताता हूं। ठीक है, I hope आपको ये पसंद आया होगा। यदि पसंद आया है तो please do like it, share it and comment on it. Till then, thank you and good night.